वो कहते हैं पहले चरण का जब चुनाव हुआ तो मतदान के आंकड़े आने में 11 दिन क्यों लग गए, क्यों उन आंकड़ों को छुपाया जा रहा है? इस आरोप पर क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा और मैं कम से कम आज तक से अपेक्षा करता हूँ, और हो सकते तो India Today भी, India Today ना आपका, हाँ, दोनों से, कि जो Election Commission ने एक चिट्ठी लिखी है, उस चिट्ठी पर ही विद्वानों की डिबेट हो, पॉलिटिशियनों की नहीं। जो एक्सपर्ट है, जो इस विषय को जानते हैं, उनकी डिबेट हो। और उन्होंने सही किया गलत किया, क्योंकि मैं इसी के लिए कोई कमेंट करूँ ठीक नहीं है। दूसरा, Election Commission ये जो इंस्टीट्यूट है, करीब करीब 50-60 साल तक सिंगल मेंबर रही है। और मज़ा ये है कि Election Commission से जो लोग निकले वो कभी गवर्नर बने, कभी एमपी बने, कभी पार्लियामेंट का चुनाव लड़ने गए आडवाणी जी के सामने। मतलब उन्होंने कैसे लोगों को बिठाया था, इसका उदाहरण है। उस जमाने के जो Election Commission जो रिटायर हुए, जो बैठे हैं, वे आज भी उसी पॉलिटिकल फिलोसॉफी को प्रमोट करने वाले ट्वीट करते हैं, ओपिनियन अपने देते हैं, आर्टिकल लिखते हैं। इसका मतलब अब जा कर के Election Commission पूर्ण रूप से स्वतंत्र बना है। और मैं चाहूँगा आज तक से, और मुझे पक्का विश्वास है, अभी नहीं तो कभी न कभी आप लोग करेंगे, कि भारत के Election Commission के जो यात्रा है उस पर एनालिसिस हो।